Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों, आज के लेक्चर में हम class-11 केमिस्ट्री का जो फर्स्ट चैप्टर हम लोगों ने स्टार्ट किया था उसमें लेक्चर नंबर 2 पढ़ने जा रहे हैं। और लेक्चर नंबर 2 में हम लोग पढ़ेंगे बच्चों empirical and molecular formula. Empirical formula और molecular formula क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में आज के लेक्चर में हम जानेंगे और इसी बेस पर न्यूमेरिकल भी सीखेंगे कि न्यूमेरिकल किस टाइप से पूछे जाते हैं। तो लेक्चर बहुत ही ज़्यादा बच्चों इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ही ध्यान से रखिएगा और नोट्स बनाते रहिएगा बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा जिससे हर एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। अगर हम बात करते हैं molecular formula और empirical फॉर्मूले की, ठीक है, तो molecular formula होता क्या है basically? Molecular formula tells how many atoms are bonded together in actual compound. देखो बच्चों, मो-, अ, जो molecular formula होता है वो हमें ये बताता है कि कितने एटम्स किसी एक्चुअल कंपाउंड में बॉन्ड हैं, ठीक है, यानी एक्चुअल कंपाउंड में टोटल कितने एटम्स होते हैं ये हमें बताता है molecular formula. और जबकि अगर हम empirical formula की बात करते हैं तो empirical formula क्या होता है बच्चों? Simplest ratio of atoms in whole number, simplest ratio of atom in whole number, ठीक, ये चीज़ समझ में आई होगी। और अब हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू और अच्छे से समझेंगे। तो चलिए हम एग्जाम्पल की बात करते हैं। तो जैसे हम बात करते हैं एथेन, तो एथेन का फॉर्मूला क्या होता है? सी टू एच सिक्स। लेकिन अगर हम एथेन का empirical formula की बात करेंगे तो empirical formula होता है सी वन एच थ्री। ये सिंपलेस्ट फॉर्म में है, ये सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखा हुआ है, ठीक। उसी तरीके से अगर ग्लूकोज की बात करते हैं तो ग्लूकोज का जो, अ, molecular formula होता है बच्चों वो होता है C six H twelve O six. वहीं पर अगर हम सिंपलेस्ट रेशियो यानी होल नंबर्स में ये जो देखने को आपको मिलेगा, यानी empirical formula क्या होगा ग्लूकोज का, C one H two O one, ठीक है। ब्यूटेन की बात करते हैं बच्चों, ब्यूटेन का जो molecular formula होता है सी फोर एच टेन। लेकिन अगर हम empirical formula की बात करते हैं तो empirical formula होता है सी टू एच फाइव। देखो ये होल नंबर में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि 5 का हाफ कर दिया 2.5, एक होल नंबर होना चाहिए, यानी सिंपल, सिंपलेस्ट रेशियो में होगा लेकिन होल नंबर्स में होगा, ओके। उसके बाद बेंजीन की बात करते हैं तो बेंजीन का जो molecular बच्चों फॉर्मूला होता है वो होता है सी सिक्स एच सिक्स। वहीं पर अगर हम किसकी बात करते हैं, अगर हम empirical फॉर्मूले की बात करते हैं तो बेंजीन का empirical formula होता है सी एच।
एसिटिक एसिड की बात करते हैं बच्चों, तो एसिटिक एसिड का फॉर्मूला होता है C two H four O two, ये molecular formula है। जबकि अगर हम सिंपलेस्ट रेशियो में देखेंगे empirical formula तो सी एच टू ओ होता है। ये समझ में आया होगा कि molecular formula क्या होता है और empirical formula क्या होता है। अब आगे हम देखेंगे कि एक यहाँ पर फॉर्मूला है कि molecular formula इक्वल टू होता है एन इंटू empirical formula. ठीक, न्यूमेरिकल सॉल्व करते टाइम पे इस फॉर्मूले का यूज करेंगे हम लोग। ओके, और वहीं पे अगर हम बात करते हैं एन क्या होता है, तो एन होता है हमारा molecular mass upon empirical mass, molecular mass upon empirical mass. अब इसी बेस पे बच्चों हम लोग चलते हैं, फर्स्ट न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। नोट्स जरूर बनाते जाइएगा, ये नोट्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले बच्चों, तो ध्यान से नोट्स बनाते चलिएगा मेरे साथ साथ। इस तरीके से मैं खुद लिख रहा हूँ ताकि आप अच्छे नोट्स बना सकें। ठीक है, आपके नोट्स बनाने के लिए ही मैं इतनी थ्योरी वगैरह या सारी चीज़ों को, एग्जाम्पल को भी यहाँ पर नोट करता हूँ ताकि चीज़ें अच्छी अच्छी दिखाई दें, आप आराम से आसानी से समझ सकें। तो देखो फर्स्ट न्यूमेरिकल की अगर हम बात करते हैं बच्चों, empirical formula of glucose is C H two O. Glucose का empirical formula हमें यहाँ पर गिवन है। Okay, if the molecular mass is 180, अगर molecular जो मास है वो 180 है, what is the molecular formula of glucose. तो ग्लूकोज का molecular formula क्या होगा? देखो सबसे पहले हम बात करेंगे empirical molecular empirical formula mass of C H two O, इसका हम मास निकाल लेंगे। तो बच्चों यहाँ से निकल के आएगा ये 30, कितना निकल के आएगा 30। उसके बाद में फिर अब हमें क्या निकालना, हमें निकालना है एन। तो एन बराबर क्या होता है, molecular मास और अपॉन में empirical मास। तो एग्जाम क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया बच्चों, हमें दिया गया है अगर हम molecular मास की बात करते हैं तो कितना दिया गया है 180, और वहीं पर अगर अपॉन में बात करें empirical मास, तो empirical मास हमने कितना, कितना निकाला था 30। तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों 6। हमें निकालना क्या था, molecular formula निकालना था। तो molecular formula इक्वल में होता है बच्चों n into empirical formula, n की वैल्यू 6, empirical formula हमने रख दिया, 6 से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारा क्या आ गया, molecular formula आ गया C six H twelve O six, इस तरीके से निकल आया। ठीक है, अब हम कुछ और टाइप के न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे जो कि काफ़ी डिफिकल्ट है, है ना। तो आगे देखते हैं कुछ और टाइप के न्यूमेरिकल।
तो बच्चों empirical formula बेस पे जो इस टाइप के न्यूमेरिकल होते हैं, जो आपको दिख रहा है, इस टाइप के न्यूमेरिकल आपके पूछे जाते हैं और ये न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। थोड़ा सा देखने में आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा लेकिन डिफिकल्ट नहीं होता है, ठीक है। तो आराम से इसको सॉल्व करेंगे। तो ये न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है बच्चों, एन, एन ऑर्गेनिक कंपाउंड, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, the mass percent of carbon, hydrogen and nitrogen is. तो देखो एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन का मास परसेंट क्या है। तो अगर हम बात करते हैं बच्चों, कार्बन का मास परसेंट है 40.57, उसके बाद में हाइड्रोजन का मास परसेंट है 8.53 और नाइट्रोजन का मास परसेंट है कितना, 23.65 respectively and rest is oxygen. अच्छा, बाकी बची हुई क्या है, ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन का मास परसेंट कैसे निकालेंगे, इन सबको ऐड कर देंगे और 100 से माइनस कर देंगे तो ऑक्सीजन का मास परसेंट आ जाएगा, ठीक है। The molecular mass of compound is 59, है ना। जो कंपाउंड है उस कंपाउंड का जो molecular मास है या molecular वेट है वो 59 है। What is its molecular formula, उसका molecular formula क्या होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे empirical formula के बेस पे। बच्चों हमें सबसे पहले ऑक्सीजन का परसेंटेज निकालना है। तो ऑक्सीजन का परसेंटेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 100 में से जितना भी हमारा, अ, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन का मास परसेंट दिया गया उस सबको ऐड किया तो इतना आया, और जब लेस किया तो ये निकल के आया two seven point two five percent, ये ऑक्सीजन का मास परसेंट निकल के आ गया। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। फिर उसके बाद में बच्चों हमें क्या करना है, एक टेबल बनानी है इस तरीके से, ठीक। टेबल में फर्स्ट कॉलम रहेगा एलिमेंट का, सेकंड कॉलम रहेगा मास परसेंट का, थर्ड कॉलम रहेगा एटॉमिक रेशियो का और फोर्थ कॉलम रहेगा सिंपलेस्ट रेशियो का, फिफ्थ कॉलम रहेगा आपका सिंपलेस्ट होल नंबर का। ओके, देखो सबसे पहले बच्चों हम कार्बन की बात करेंगे यहाँ पर, तो कार्बन का जो मास परसेंट है वो 40.57 है, हाइड्रोजन का मास परसेंट है 8.53, नाइट्रोजन का 23.6% और ऑक्सीजन का मास परसेंट निकल के आया 27.27.25%। ओके, अब हम एटॉमिक रेशियो निकालेंगे, मतलब एटॉमिक रेशियो क्या होगा, जो इनका मास परसेंट है उसको हम उस एलिमेंट के एटॉमिक नंबर से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कार्बन का निकालेंगे तो 40.57 अपॉन में 12 आ जाएगा, है ना, एटॉमिक नंबर ऑफ कार्बन। तो डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर जो आएगा रेशियो, एटॉमिक रेशियो आ गया वो 3.38 आ गया। ऐसे ही हाइड्रोजन का तो 1 से डिवाइड कर देंगे तो एटॉमिक रेशियो आ जाएगा 8.53।
बच्चों नाइट्रोजन की बात करेंगे टू थ्री पॉइंट सिक्स फाइव को जब हम 14 से एटॉमिक नंबर 14 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर जो इसका सिंपलेस्ट एटॉमिक रेशियो आएगा क्या होगा, 1.69। ठीक, ऑक्सीजन की बात करते हैं टू सेवन पॉइंट टू फाइव को जब हम 16 से डिवाइड करेंगे, यानी एटॉमिक नंबर जो होगा इससे से डिवाइड करेंगे तो एटॉमिक रेशियो आएगा 1.70। यहाँ तक एटॉमिक रेशियो निकला है। अब एटॉमिक रेशियो के बाद में सिंपलेस्ट रेशियो, ठीक है, सिंपलेस्ट रेशियो निकालते कैसे बच्चों, तो देखते हैं इन सब में जो एटॉमिक रेशियो आता है पूरे में जो सबसे कम एटॉमिक रेशियो होगा, तो सबसे कम एटॉमिक रेशियो किसका निकला, हमारे पास निकला नाइट्रोजन का 1.67। अब हम इस सबसे कम वाले एटॉमिक रेशियो से क्या करते हैं कि जितना एटॉमिक रेशियो निकलता है उसको सबसे कम नंबर वाले एटॉमिक रेशियो से डिवाइड कर देते हैं, यानी 1.6 से सबको डिवाइड करेंगे। तो जैसे कार्बन का एटॉमिक रेशियो को हम लोग 1.69 से डिवाइड किया तो 2 आ गया। फिर हाइड्रोजन का कितना था 8.53 को डिवाइड करेंगे हम किससे, यहाँ पर 1.69 से ही, 1.69 से ही डिवाइड करेंगे तो 5.02 आ जाएगा। 1.6 यानी नाइट्रोजन का 1.69 को 1.69 तो 1 आ जाएगा। और वहीं पर अगर हम ऑक्सीजन की बात करते हैं तो बच्चों अगर इसको डिवाइड करेंगे 1.70 को 1.9 तो अप्रॉक्स में सिंपलेस्ट 1 आ जाएगा। ठीक, अब होल नंबर में इसको ले जाएंगे तो होल नंबर में ये 2 हो जाएगा, यहाँ पर होल नंबर में इसको 5 लेंगे, 1 और 1। इस तरीके से हम सिंपलेस्ट होल नंबर निकाल लेते हैं। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हुई कि नहीं? अब बच्चों देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर अब हम Empirical formula नोट करेंगे। तो देखिएगा कार्बन का सिंपलेस्ट रेशियो कितना है, सी टू आया, तो यहाँ पर क्या हो गया, सी टू हो गया। उसके नीचे हाइड्रोजन क्या है, 5, तो एच क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा। नाइट्रोजन की बात करते हैं तो नाइट्रोजन कितना था, 1, तो एन सिंगल हो जाएगा। और ऑक्सीजन कितना है, 1, तो ऑक्सीजन यहाँ पर सिंगल हो जाएगा। यहाँ से आपको समझ में आया होगा कितना Empirical formula निकाल लिया भाई। कार्बन 2 तो कार्बन यहाँ पर 2, ऑक्सीजन 5, हाइड्रोजन 5 तो 5, नाइट्रोजन सिंगल तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन सिंगल सिंगल। ये तो हो गया molecular सॉरी Empirical formula, ऐसे निकला है Empirical formula. अब उसके बाद में Empirical formula के बाद में Empirical वेट निकालेंगे। तो Empirical वेट कैसे निकालेंगे, तो इसका हम Empirical weight two into twelve है ना, 5 14 16, यानी टोटल जो इसका Empirical वेट निकालेंगे बच्चों वो कैसे निकलेगा, कितना निकलेगा, 59। कैसे, दो कार्बन है तो दो पहले ले लिया, और कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है 12, तो 12 रख दिया। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर 1 और यहाँ पर कितना है 5 है तो 5 से मल्टीप्लाई। हाइड्रोजन नाइट्रोजन का 14 और ऑक्सीजन का 16 होता है, रख दिया, ऐड कर दिया, 59 आ गया। ओके, तो molecular वेट आ गया हमारा किसका, empirical, सॉरी ये empirical वेट आ गया, और molecular वेट, molecular वेट हमें फॉर्मूले में, न्यूमेरिकल में पहले से गिवन था, ठीक है। अब जब दो चीज़ें हमें पता है तो हम एन निकालेंगे, बिल्कुल सही, एन निकालेंगे। फॉर्मूला हमारा एन इक्वल क्या होता है, molecular weight upon empirical weight. तो molecular वेट भी हमारा 59, empirical वेट भी 59, कट कर दिया तो यहाँ पर कितना आ गया, एन की वैल्यू आ गई हमारी कितनी बच्चों, 1 आ गई। फॉर्मूला क्या होता है, molecular वेट या molecular formula equal to N into empirical formula. तो एन की वैल्यू 1 और empirical formula हमने ये निकाला था, तो यहाँ पर empirical formula 1 की वैल्यू 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा empirical सॉरी molecular formula आ जाएगा C two H five N, N O two नहीं होगा, एन ओ है, ठीक है, एन ओ है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा क्या, molecular formula. तो बच्चों इस टाइप के न्यूमेरिकल खूब पूछे जाते हैं empirical formula बेस्ड क्वेश्चन में। क्वेश्चन समझ में आया होगा, मेरे हिसाब से तो समझ में आया होगा। अब ऐसे ही क्वेश्चन आप अपनी बुक से प्रैक्टिस करिएगा और फिर इसके आगे जब हम empirical formula based numerical solve करेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं। Thank you for this class. Channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा जिससे हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Thank you for this class.